नमस्कार, TANUVEGKITCHEN में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम करेला प्याज की मिक्स सब्जी बनाने की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। ये बहुत आसान है और बहुत ही टेस्टी बनती है, तो आइए इसकी रेसिपी शेयर करते हैं। इसके लिए लिए हमने मीडियम साइज़ के करेले, जो ज़्यादा पके हुए नहीं होने चाहिए, इनको हमने पहले धो लिया है, इनका पानी सुखा लिया है और दोनों तरफ के किनारे अलग कर दिए हैं और इस तरह से इनके स्लाइस काट लेने हैं। देखिए, कच्चा करेला है, इसमें ज़्यादा बड़े बीज नहीं है। इस करेले की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। इस तरह से हमने सभी करेले काट कर रख लेने हैं। अगर करेले में ज़्यादा बड़े बीज हैं तो उसको बीज के पोर्शन से अलग कर देंगे, साफ़ कर लेंगे बीज को। जब सभी करेले कट कर तैयार हो जाएंगे तब एक बड़े बोल में इनको एक चम्मच नमक डालकर रख देना है, जिससे इनकी कड़वाहट कम हो जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। ये सभी करेले हमने एक बड़े बोल में डालकर इस तरह से एक चम्मच नमक डालकर हिला दिया है और एक ढक्कन से ढककर 20 मिनट के लिए एक तरफ रख दिया है। तब तक हम अपनी सब्ज़ी बनाने की तैयारी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं 3 से 4 बड़े प्याज, जिनको हमने बड़े-बड़े स्लाइस में काट लिया है। सब तैयार होने के बाद सब्ज़ी बनाने की तैयारी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक नॉन स्टिक पैन गैस पर चढ़ा दिया है। गर्म हो जाएगा तब उसमें 2 से 3 चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। जब रिफाइंड ऑयल गर्म हो जाएगा तब उसमें 3 चम्मच सौंफ के पिसे हुए दाने डाल देने हैं। जब वो गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तब उसमें आधा चम्मच हरी मिर्ची का पेस्ट, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मिक्स कर दिया है और इसको अच्छे से सौटे करेंगे। जब ये इस तरह का टेक्सचर में आ जाएगा, गोल्डन भुन जाएगा, तब उसमें प्याज ऐड कर देंगे। एक स्पैचुला से अच्छे से चलाते हुए मिक्स करना है, फ्लेम स्लो रखना है। प्याज को ज़्यादा भूनना नहीं है, ये करेले के साथ भूनेंगे प्याज को। बस एक मिनट चलाने के बाद इस तरह से इसमें मसाले डाल देने हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच नमक डाल दिया है। स्वाद के अनुसार इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि करेले में हमने पहले से नमक डाला हुआ है तो नमक का पानी निकाल कर करेले को तैयार कर लेंगे। 2 से 3 चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है, 3 से 4 पिंच हींग डाल दी है। इन सब मसालों को स्पैचुला से चलाते हुए मिक्स करना है। 1 मिनट इस तरह से इनको भूनेंगे, स्लो फ्लेम रखेंगे। जब ये अच्छे से भुन जाएगा तब इसको इस तरह से बीच में करके ऊपर से जो करेले हमने काट कर रखे हैं उनको नमक के पानी से अलग कर लेंगे। जितना पानी होगा उसको स्क्वीज़ कर देंगे, निचोड़ देंगे और करेले को इसमें ऊपर से डाल देंगे। अब इसको हमने चलाना नहीं है, केवल ऐसे ही रखना है और एक प्लेट से इस तरह से ढक देंगे। 3 से 4 मिनट बाद ढक्कन उठाकर चेक करेंगे। देखिए करेले का कलर चेंज हो गया है, इसको स्टीम लग गया है। अब सब्जी को अच्छे से मिक्स करेंगे। नीचे जो प्याज भुन रहा था वो भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। सभी सब्जी अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसे 2 मिनट के लिए और ढककर पकाएंगे स्लो फ्लेम पर।
यहाँ मैंने प्याज को ज़्यादा भूना नहीं था, क्योंकि जब सब्ज़ी भुनती है उसी के साथ प्याज भी भुनती है। अगर आप प्याज को पहले से ही भून कर डालते हैं तो सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाता है, प्याज जल जाती है। तो एक बार इस तरह से ट्राई करिए, करेले की सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनेगी, उसमें मीठापन आ जाएगा। प्याज मीठी होती है स्वाद में, इसलिए करेले के कड़वाहट को वो कम कर देती है।